Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ आए, ईश्वर करे कि आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाए, है ना। आपकी ज़िंदगी में कोई दुख ना रहे, हमेशा खुशियाँ बनी रहे और डियर आप हमेशा पॉजिटिव रहें, ठीक है। तो चलिए आज का टॉपिक जो है वो है थर्ड पार्टी को लेकर। तो अगर आपकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है तो ही ये वीडियो देखिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। और देखते हैं कि थर्ड पार्टी और पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, क्या आपको न्याय मिल सकता है यहाँ पर। अगर आपके रिश्ते में कोई थर्ड पार्टी है तो क्या आपको न्याय मिलेगा? क्या यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है आपके साथ न्याय करेंगे? तो चलिए देखते हैं कि आपको कैसा न्याय मिलेगा यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से क्या आपको न्याय मिलेगा। डियर यहाँ पर है नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, नाइन ऑफ सोर्ड्स है यहाँ पर हमारे पास में। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर क्या निकल के आ रहा है? टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, टू ऑफ पेंटिकल्स निकला है डियर। यहाँ पर है फाइव ऑफ सोर्ड्स। ओके, तो क्या आपको न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा वो हम देखने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या आपको न्याय मिलेगा। डेविल की एनर्जी है डियर, यहाँ पर ये कार्ड ये बता रहा है डेविल वाली एनर्जी कि आपके ऊपर इविल आई वाला कुछ ना कुछ स्पेल हुआ है और इसके दौरान आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई है और थर्ड पार्टी ने शायद कुछ ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें करी है। और देखिए यहाँ पर डेथ का कार्ड है। ये चीज़ जो चीज़ें आपके ऊपर करी गई है, जो चीज़ों का इफेक्ट आपके ऊपर हुआ है, वही चीज़ें मुझे बैकफायर होती हुई दिख रही है। कहीं ना कहीं जो आप पे नज़र बनाई गई थी, जो आपके ऊपर नज़र रखी गई थी, उसमें ये दिख रहा है कि अब जो थर्ड पार्टी है उसका सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि उसको कर्मा तो भुगतना पड़ेगा, है ना। हंड्रेड परसेंट उसको अपने कर्मों का भुगतान तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर डिवाइन जो है, यूनिवर्स जो है, कहीं ना कहीं ये बता रहे हैं कि अब जिन लोगों ने आपके साथ में गलत किया है अब उनको बहुत कुछ भुगतना पड़ सकता है। उनके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं घटेंगी जिसके आधार पर उनकी ज़िंदगी जो है पूरी तरह से ख़राब हो जाएगी और आपको यहाँ परेशान नहीं होना है। जो कर्मा है उसका यहाँ पर जस्टिस निकल के आया है और जस्टिस इस बात को बता रहा है कि अब आपके साथ में न्याय होगा। जिन लोगों ने आपको दर्द दिया है, जिन लोगों ने आपको तकलीफ दी है, अब वो पेनफुल सिचुएशन में जाएंगे। उनकी सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली है, उनके हालात बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाले हैं, उनको कोई मदद नहीं मिलेगी, कोई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, बल्कि देखिएगा कि उनकी ज़िंदगी कहाँ से कहाँ पर पहुँच रही है। तो बहुत ही दर्दनाक सिचुएशन में वो लोग जाने वाले हैं। उनकी हैंग्ड सिचुएशन यहाँ पर निकल रही है और देखिएगा कि हैंग्ड सिचुएशन बहुत जल्दी उनकी ज़िंदगी जो है वो कहीं ना कहीं ख़राब कर रही है। तो बहुत सारी चीज़ें इनकी ज़िंदगी में ऐसी होगी कि इन लोगों को लगेगा कि क्या कर दिया इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर के साथ आकर, कितना बड़ा गुनाह कर दिया है, क्योंकि कर्मा इस थर्ड पार्टी को भुगतना ही पड़ेगा। तो ये third party ka Karma ही है कि थर्ड पार्टी की ज़िंदगी जो है वो बहुत बड़े टावर मोमेंट से गुजरेगी, क्योंकि बॉटम की एनर्जी बता रही है कि ये जो third party है, ये third party की ज़िंदगी बहुत बड़े टावर मोमेंट से गुजरने वाली है। एक ऐसी सिचुएशन इसका पीछा करेगी कि ये कहीं की भी नहीं रहने वाली है। हर पल हर क्षण जो चिटिंग, जो धोखा इन लोगों ने आपके साथ किया है, वो सारी चीज़ें इन्हीं को भुगतनी पड़ेगी। ठीक है डियर, तो चलिए कुछ नंबर्स मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी जो आपके लिए कुछ खास हो सकते हैं। Eight number, nine number, twenty one number, ten number की एनर्जी है डियर यहाँ पर, और ट्वेंटी वन नंबर दिखाई दे रहा है, थ्री नंबर और फाइव नंबर हमारे पास कुछ खास हो सकता है, और ट्वेंटी फाइव नंबर, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स नंबर दिखाई दे रहा है, और एट सेवन नंबर, ठीक है, टू नंबर। तो ये नंबर्स जो है कुछ खास हो सकते हैं। साइन की बात करी जाए तो कैप्रिकॉन की एनर्जी और स्कॉर्पियो की एनर्जी हैवी दिखाई दे रही है। ऑलमोस्ट हमारे पास में सारे साइन है, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास में द व्हील ऑफ फॉर्चून है। उसके बाद में भी टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी हैवी दिखाई दे रही है, और एरीज, लियो, सेजिटेरियस हमारे पास बहुत ही कम है, ना के बराबर। सबसे ज़्यादा जो साइन है वो है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है। चलिए बात करी जाए डियर, क्या आपको न्याय मिलेगा, क्या आपके साथ न्याय होगा? मैं तो यहाँ पर अगर कहूँ तो डियर न्याय ऐसा होने वाला है कि आपके दिल को चैन मिल जाएगा। कहीं ना कहीं न्याय ऐसा होगा कि चैन मिल जाएगा आपको। और डियर ये समझ लीजिए कि ये जो आपके पार्टनर है, ये जो आपके पार्टनर के साथ में third party है, इस third party का ऐसा सीन दिखाई दे रहा है कि ये कार्ड बता रहा है कि रोमांटिक थर्ड पार्टी यहाँ पर निकल के आई है। आपके पार्टनर इस रोमांटिक थर्ड पार्टी के साथ में कहीं ना कहीं जगलिंग कर रहे हैं, कहीं ना कहीं इस रोमांटिक थर्ड पार्टी के साथ में बहुत ज़्यादा जगल करते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर। और डियर ये थर्ड पार्टी इनकी फ्रेंड्स हो सकती है, या फिर कोई फ्रेंड सर्कल से ऐसा कोई हो सकता है जिसको आप जानते भी हो। कुछ लोगों के लिए ये हो सकता है कि ये थर्ड पार्टी का आपको आज तक पता ही नहीं चला है कि आखिरकार ये थर्ड पार्टी रहती कहाँ है, आखिरकार ये थर्ड पार्टी है कौन। आपने बहुत कोशिश करी अपने पार्टनर के फ़ोन के ज़रिए जानने की, आपके पार्टनर के ज़रिए जानने की कि आखिरकार ये थर्ड पार्टी दिखती कैसी है, आखिरकार आपको एक फ़ोटो ही मिल जाए तो शायद आपका काम बन जाएगा। आप में से काफ़ी लोग इस थर्ड पार्टी का फ़ोटो चाहते हैं, हो सकता है आप में से काफ़ी लोग फ़ोटो इसलिए चाहते हैं कि आप इस थर्ड पार्टी को अपने जीवन से निकाल सकें। इस थर्ड पार्टी को अपने जीवन से निकालने के लिए या फिर किसी तरह का कोई उपाय करने के लिए आपको इसका फ़ोटो चाहिए था, तो कुछ लोग फ़ोटो सर्च कर रहे थे पर नहीं हाथ लग पाया है। कुछ लोगों को मिला भी है और कुछ लोगों ने उस थर्ड पार्टी पर अपनी एनर्जीज जो उसने आपके ऊपर छोड़ी है वो एनर्जीज वापस भी आपने करवाई है। तो ये चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। जितना आपसे रेजोनेट करे आप रख लीजिएगा।
बाकी को स्किप कर दीजिए। हर बात हर किसी से रेजोनेट नहीं कर सकती है। ये एक जनरल रीडिंग है डियर, और कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन डिवाइन को पता है। डिवाइन जानता है कि आपके लिए क्या राइट है क्या रॉन्ग है। ओके, तो चलिए यहाँ पर मुझे कुछ चीज़ें ऐसी दिख रही है कि जो रोमांटिक थर्ड पार्टी है इसको आपका पता है, हो सकता है, और आपके पार्टनर ने बातें भी छुपाई है कि वो मैरिड हैं या फिर उनका किसी के साथ में रिलेशनशिप है, ये थर्ड पार्टी से छुपाया भी गया है। और कुछ थर्ड पार्टी को ये पता है कि आपके पर्सन मैरिड है, उनकी वाइफ है, उनका पूरा परिवार है, फिर भी ये थर्ड पार्टी यहाँ पर जुड़ी हुई है। चलिए ये तो बात हुई थर्ड पार्टी कैसे जानती है, क्या इसका थर्ड पार्टी का आपके पार्टनर के साथ में है। बात करी जाए तो डियर दिखाई दे रहा है पार्टनर यहाँ लॉयल नहीं रहे हैं। हो सकता है आपके पार्टनर ने आपके साथ में लॉयल्टी नहीं दिखाई है। और डियर घूमना, फन करना या फिर एंजॉय करना, थर्ड पार्टी के साथ में ज़्यादा टाइम स्पेंड करना, ये आपके पार्टनर की एक एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपने देखा भी होगा कि ये अपने फ्रेंड्सों के साथ में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, बहुत ज़्यादा अपने फ्रेंड्सों के साथ में घूम रहे हैं, बहुत ज़्यादा अपने फ्रेंड्सों के साथ में उलझ रहे हैं। तो वो वाली एनर्जी दिखाई दे रही है कि आपके पार्टनर थर्ड पार्टी के साथ में बहुत ज़्यादा घूमना फिरना पसंद कर रहे हैं और पार्टनर का पूरा पूरा फोकस अभी थर्ड पार्टी पर ही मुझे दिखाई दे रहा है। आपके पार्टनर की एनर्जी में मुझे थर्ड पार्टी की तरफ एक ऐसा झुकाव दिख रहा है, एक ऐसा फोकस दिख रहा है कि जैसे थर्ड पार्टी का उठना बैठना खाना पीना सब कुछ पार्टनर जो है स्पाई कर रहे हैं, देख रहे हैं। थर्ड पार्टी की हर एक हरकत पर आपके पार्टनर का पूरा पूरा ध्यान यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपसे ज़्यादा फोकस वो थर्ड पार्टी पर कर रहे हैं, आपसे ज़्यादा ध्यान वो थर्ड पार्टी पर दे रहे हैं। एक तरह से आपके पार्टनर अट्रैक्ट भी हैं इस थर्ड पार्टी की तरफ। जो अट्रैक्शन आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी की तरफ है उसके ऊपर नज़र रखे हुए हैं, उसके ऊपर अपना पूरा फोकस बनाए हुए हैं। और मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि थर्ड पार्टी पर इनकी पूरी नज़र है, है ना। उतना आप पर नहीं रखते हैं, उतना आपके बारे में नहीं सोचते हैं, आपको लेकर उनके दिमाग में इतनी बातें नहीं चलती हैं जितनी कि थर्ड पार्टी को लेकर चल रही है। कहीं ना कहीं कुछ दाल में काला है जो आपके पार्टनर को थर्ड पार्टी पर इतना ध्यान देना पड़ रहा है। बात करी जाए थर्ड पार्टी पर तो फोकस पूरा है, लेकिन आप पर वो अपना फोकस नहीं बना पा रहे हैं। कहीं ना कहीं किसी तरह की इविल एनर्जी आपके पार्टनर को आपसे डिटैच करती है, आपके पार्टनर को आपसे अलग करती है। यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आपके साथ में टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे हैं, आप दोनों के बीच में दूरियां मुझे दिखाई दे रही है। शायद वो थर्ड पार्टी के बहुत क्लोज है और आपसे बहुत ज़्यादा डिटैच है।
यहाँ पर अपने फ्रेंड्स पर कर रहे हैं आपके पार्टनर पूरा पूरा फोकस। यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि उत-, आपके जो पार्टनर हैं वो आपके साथ में बिल्कुल भी टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे हैं, है ना। यहाँ पर हमारे पास में जो कार्ड्स है ये है नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड और डियर नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड ये बता रहा है कि ये थर्ड पार्टी को लेकर डिप्रेशन में है आपके पार्टनर। आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो रहा है, इस थर्ड पार्टी की एनर्जी से आपके पार्टनर परेशान हैं और थर्ड पार्टी को लेकर अफसोस कर रहे हैं। कुछ अफसोस उनको हो रहा है, शायद अफसोस होने की वजह अगर है तो यहाँ पर हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी है। आपके पार्टनर का थर्ड पार्टी के साथ में जो अफसोस जाहिर करना है वो गलत नहीं है। हो सकता है इनके साथ में कुछ ऐसी घटना घटी है, कुछ ऐसी सिचुएशन हुई है जिसके दौरान आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, रो भी रहे हैं डियर, टेंशन बहुत हो रही है, अफसोस जाहिर कर रहे हैं, थर्ड पार्टी टेंशन दे रही है। कुछ तो उन्होंने आपके पार्टनर को हर्ट किया है जिसकी वजह से आपके पार्टनर स्टक हो चुके हैं, जिसकी वजह से आपके पार्टनर हैंग्ड सिचुएशन में है। बहुत ज़्यादा एंजाइटी आपके पार्टनर को यहाँ पर हो रही है। मुझे ऐसा लग रहा है किसी बात को लेकर डिप्रेशन में दिख रहे हैं। थर्ड पार्टी की तरफ से चीट किया गया है, कुछ तो ऐसा हुआ है जहाँ पर आपके पार्टनर हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी में दिखाई दे रहे हैं। ओके, थर्ड पार्टी की तरफ से चीटिंग हुआ है, पार्टनर को इस बात का अफसोस हो रहा है, पार्टनर को इस बात का बहुत ज़्यादा गिल्ट हो रहा है कि पार्टनर ने थर्ड पार्टी को आप दोनों के बीच क्यों लाया है। यहाँ पर जस्टिस की एनर्जी है डियर, और जस्टिस का कार्ड क्या बता रहा है आप देखिए, यहाँ पर मुझे जस्टिस दिख रहा है। थर्ड पार्टी को अपने जीवन में लाना गलत है। आपके पार्टनर के दिल में, दिमाग में ये ख्याल आ रहा है कि थर्ड पार्टी को अपने लाइफ में लेके आना, अपने जीवन में लेके आना बहुत ही गलत बात थी। और आज इस पार्टनर को मुझे ऐसा दिख रहा है कि डिसअपॉइंट हैं आपके पार्टनर कि इन्होंने क्यों इस थर्ड पार्टी को अपने जीवन में लाया और क्या वजह थी, ये सोचकर आपके पार्टनर थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, गिल्ट फील कर रहे हैं कि उन्होंने ये चुना ही क्यों गलत रास्ता, इस बात को सोच रहे हैं आपके पार्टनर। अब ये अफसोस में हैं, बहुत ज़्यादा अफसोस जाहिर कर रहे हैं, गिल्ट इनको हो रहा है। जस्टिस करने के बारे में इनके दिमाग में बार-बार कहीं ना कहीं ध्यान आ रहा है। आपको न्याय देंगे डियर, और ऐसा न्याय देंगे कि शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि इन्होंने बहुत ही ज़्यादा हरकतें कर दी है थर्ड पार्टी के चक्कर में, गलत तरीके से गलत चीज़ों को अंजाम दिया है आपके पार्टनर ने, ये आप समझ लीजिए। और डियर आप दोनों के बीच दूरियां आ गई है ना।
third party के कारण आपके पार्टनर आपसे दूर चले गए। टावर मोमेंट ये बता रहा है कि हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट आप जस्टिस का वेट कर रहे थे और आपको जस्टिस मिलेगा। टावर और जस्टिस ये दोनों ही कार्ड्स ऐसे हैं जो बता रहे हैं कि अब उन लोगों को टावर मोमेंट का सामना करना पड़ेगा जिन्होंने आपके साथ में अन्याय किया है। अब ईश्वर जो है वो आपको जस्टिस देंगे और आप में से काफ़ी लोगों को हंड्रेड परसेंट इस बात का इंतजार था कि आपके साथ में जस्टिस होगा। ठीक है, बड़ा चेंज आएगा डियर, अब बहुत ही बिग चेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्योंकि आपके जीवन में बिग चेंज आना बहुत ज़रूरी है। जब आपके जीवन में चेंज आएगा, बदलाव आएगा, आप देखिएगा कि चीज़ें किस तरह से, किस हद से बदलना शुरू हो जाएगी। अचानक से सडन चीज़ें मिरेकल की तरफ बढ़ने लगेगी, है ना। जो third party थी, इस third party के प्लान जो हैं वो फेल होंगे। third party के सारी प्लानिंग जो है वो फेल होती हुई दिख रही है। नेगेटिव प्लान बनाए डियर, दुख पहुंचाया आपको third party ने, वो चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। third party की वजह से आपको बहुत बेइज्जती का सामना करना पड़ा है। third party की वजह से आपको बहुत ज़्यादा रोना पड़ा है, बहुत ज़्यादा बेइज्जती का सामना भी करना पड़ा है। अब ये पार्टनर मुझे ऐसे सिचुएशन में दिख रहे हैं कि ये माफ़ी मांगेंगे। माफ़ी मांगने के मूड में तो है डियर, ये पूरा पूरा दिख रहा है कि माफ़ी मांगने के मूड में हैं आपके पार्टनर। ये हंड्रेड परसेंट गिल्ट में है, रोना आ रहा है और पार्टनर को आपको कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिख रहा है जीत का रास्ता मिलने वाला है। ठीक है, आपके पार्टनर को जीत का रास्ता मिलेगा, लेकिन इन्हें पहले सुधरना पड़ेगा, इन्हें पहले अपने लेसन को कंप्लीट करना पड़ेगा, है ना। माफ़ी तो मांगेंगे ये, लेकिन इस माफ़ी के पीछे इनको लेसन सीखना जरूरी है। जरूरी है, यूनिवर्स चाहता है, डिवाइन चाहता है कि आपके पार्टनर को कुछ लेसन सीखने पड़ेंगे, है ना। यहाँ पर आपको जीत मिलेगी डियर। आप देखिएगा कि आपका जीवन, आपकी लाइफ, आपका कैरियर सब कुछ सही होने वाला है। ये चेंज, ये बदलाव आपके जीवन में अच्छा होगा। मैं यहाँ पर ये बोलूँगी कि आप देखिएगा कि आपके जीवन में बहुत जल्द कहीं ना कहीं चेंज आएगा, लक चेंज होगा, आपकी पावर बढ़ेगी। जो मुझे ये दिखाई दे रहा है ना कि जो आपने बहुत सारी परेशानियों का सामना किया है, आप अब जितना गिरे हो ना, आ, किसी ने आपको गिराने की बहुत कोशिश करी, किसी ने आपको बहुत हराने की कोशिश करी है, आप देखिएगा कि उन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा, जस्टिस मिलेगा डियर। आपका निस्वार्थ सेवा भाव, आपका दूसरों के लिए हमेशा अच्छा सोचना, है ना, वो सब चीज़ों से आप देखिएगा कि आपके साथ में जस्टिस होगा, आपके साथ में न्याय होगा और बहुत जल्द आप जीत के रास्ते पर जाने वाले हो। जीत आपको मिलेगी, कोई कितना भी कुछ क्यों ना कर ले, आपको जीत मिलेगी। हंड्रेड परसेंट आपके लाइफ में जीत आती हुई दिख रही है, सक्सेस आपको मिलेगी। मुझे ऐसा लग रहा है आपका स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट होना। आप में से काफ़ी लोगों ने इतना ज़्यादा पूजा पाठ कर लिया, इतना ज़्यादा दुआएं, इतना ज़्यादा कहीं ना कहीं दुआएं मांगी है कि उन सब का आपको अब एक अच्छा रिवॉर्ड मिलने वाला है, एक अच्छा गिफ्ट आपको यूनिवर्स की तरफ से मिलने वाला है। और ये गिफ्ट आपके लिए ऐसा होगा कि आपके जीवन में जिस स्पिरिचुअल पाथ को आपने कहीं ना कहीं अपनाया है ना, उस स्पिरिचुअल पाथ के ऊपर चलने से आपकी लाइफ चेंज होने वाली है, आपका फ्यूचर, आपकी लाइफ सब कुछ बदलती हुई मुझे दिख रही है, सब कुछ चेंज आपका आता हुआ दिख रहा है। वहाँ आपको बहुत कुछ मिलेगा डियर, न्याय मिलेगा, ऐसा न्याय होगा कि जिंदगी खुशियों से भर जाएगी। तो यूनिवर्स को thank you बोलो, डिवाइन को thank you लिखिए, क्योंकि आपके साथ में बहुत ज़्यादा न्याय यहाँ पर मैं देख रही हूँ। आपको बहुत कुछ मिलेगा। बहुत सारे आ, काले बादल जो आपके सर पर मंडरा रहे थे, जिस तरह के कि आपके लाइफ में दुख थे, आपके ज़िंदगी में कुछ ऐसे नेगेटिव लोग थे जो आपको बहुत टॉर्चर करते थे, कुछ लोग आपको बार बार नीचा दिखाते थे, कुछ ऐसे नेगेटिव लोग थे जिनकी वजह से आपने बहुत उतार चढ़ाव देखे, फाइनेंशियली बहुत लॉस आपने देखा, जीवन में खुशियां आपको कभी नहीं मिली। तो ये सारे काले बादल अब आपके ऊपर से छट जाएंगे और डियर आपके जीवन में बहार आएगी, एक अच्छी वाली बहार आपके जीवन में आती हुई दिख रही है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ब्लेसिंग यूनिवर्स की आपकी तरफ आ रही है, डिवाइन की ब्लेसिंग आपकी तरफ आ रही है, आपका जीवन संवरने वाला है, आपकी लाइफ जो है वो संवरती हुई दिख रही है। जिन लोगों ने आपको तोड़ने की कोशिश करी थी, जिन लोगों ने आपके साथ में गलत किया था, उनकी ज़िंदगी खुद कहीं ना कहीं टावर मोमेंट से गुजरेगी। आपके पास में बहुत सारे ऑफर आने वाले हैं, कोई ऐसा ऑफर आपको मिलेगा कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। फाइनेंशियली आप ग्रो कर पाओगे, हेल्थ और वेल्थ दोनों ही आपकी सही होने वाली है। दिख रहा है कि प्रॉस्पेरिटी आपका इंतजार कर रही है, है ना। जिन लोगों ने आपको रिजेक्ट किया था, चाहे थर्ड पार्टी के कारण आपको रिजेक्ट किया हो या फिर कोई फ्लर्ट करने के चक्कर में आपको रिजेक्ट किया हो, जिन लोगों ने भी आपका पार्टनर था या वो जिस थर्ड पार्टी के कारण आपको रिजेक्ट किया गया है, देखिएगा कि वो रिजेक्ट करे हुए लोगों का ईगो टूटेगा, उन लोगों का घमंड टूटेगा और आप ही के पैरों पर आकर माफ़ी मांगेंगे, आप ही पर कहीं ना कहीं आकर स्टक होंगे वो लोग। और जिन लोगों ने आपके ईगो को हर्ट करने की कोशिश करी, आपको चोट पहुंचाने की कोशिश करी, आपके दिल के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करिए, उनका ईगो टूटता हुआ दिख रहा है। सब कुछ खत्म हो जाएगा। आपका बुरा कर कर उन लोगों ने अच्छा नहीं किया। आपका बुरा करने से पहले उन्हें सौ बार सोचना चाहिए था कि डिवाइन के बच्चे के साथ गलत करना गलत बात होती है, किसी सच्चे दिल वाले के साथ में गलत करना बहुत ही गलत बात होती है। और ये थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर दोनों ही भूल गए थे कि उन्होंने गलत चीज़ों को अंजाम दे दिया है। तो अब यहाँ पर ये दिख रहा है कि जो लोग आपका गलत कर रहे थे, जो लोग आपको ख़त्म करने चले थे, वो लोगों की ज़िंदगी खुद कहीं ना कहीं दोराहे पर आ गई है। खुद उनकी ज़िंदगी यहाँ पर ऐसी हो गई है कि उनकी ज़िंदगी में पूरी तरह से दिक्कत ही दिक्कत आ जाएगी, है ना। क्षण भर में इनकी सारी खुशियाँ छीन ली जाएगी, क्षण भर में इनके आंखों में आंसू आ जाएंगे। आपके साथ में गलत कर कर इन लोगों ने बहुत बुरा किया है। मुझे ऐसा लग रहा है third party खुश हो रही थी आपका बुरा वक्त देखकर, third party को बहुत खुशियाँ मिल रही थी जब आपका पार्टनर आपके साथ में गलत कर रहा था। आपका पार्टनर जब आपको छोड़कर जा रहा था तो इस third party को बहुत खुशी मिली है। चाहे ये third party रोमांटिक पार्टनर हो, चाहे ये third party फैमिली से हो, पर इस third party के कलेजे को बहुत ठंडक मिली थी जब आपका पार्टनर आपको छोड़कर गया था। जब आपका पार्टनर आपका साथ नहीं दे रहा था तो ये third party सेलिब्रेशन मना रही थी। तो ये खुशियाँ, ये जो इसकी चाहत है, ये क्षण भर की है और क्षण भर में ही सब कुछ इस third party से छीन लिया जाएगा। क्षण भर में ही third party तहस नहस हो जाएगी। टावर मोमेंट इसके जीवन में आ जाएगा, एक ऐसा टावर मोमेंट जिससे third party को बच पाना बहुत मुश्किल होगा। इसका बुरा वक्त शुरू हो गया है, है ना। वो भी ऐसा दिख रहा है कि third party खुश हो रही थी ना कि गलत ही कर लेगी, ऐसा सोच रही थी। आपके बारे में उसका ये मानना था कि उसका ही आ, उसका गलत ही होगा, है ना। डेथ की एनर्जी आएगी डियर इस third party की। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस third party ने जो आपके साथ में किया है, जो गलत चीजें करी है, अब इसी का गलत होने वाला है। डेथ की एनर्जी है तो डेथ का कार्ड ये बता रहा है कि third party की ही ये सिचुएशन होने वाली है जो इसने आपके लिए रखी है। एक तरह से इविल डेथ होगी डियर इस third party की। उनकी जितना घमंड था ना, वो घमंड क्षण भर में खत्म कर दिया जाएगा। आपके लाइफ में एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी। सही के साथ गलत नहीं होता है, गलत के साथ गलत जरूर होता है। ये बात तो आपने सुनी ही होगी कि कभी भी सही करने वाले के साथ में गलत तो ईश्वर नहीं करता है, डिवाइन तो नहीं करता है। लेकिन जो लोग गलत होते हैं ना, तो गलत के साथ में तो डिवाइन गलत ही करता है। और यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि गलत के साथ गलत ही होता है। जब डिवाइन सजा देगा ना, जब यूनिवर्स सजा देगा ना, जब यूनिवर्स डिवाइन कर्मा देंगे ना, तब ये गलत करने वाले को जो गलतियों का एहसास होगा ना, तो इसे माफ़ी भी नहीं मिलेगी। क्योंकि माफ़ी तो उसको मिलती है जो गलती से काम किया हो, जो जानबूझकर सोच समझकर प्लान किया गया है, जो जानबूझकर सोच समझकर आपको षड्यंत्र रचा गया है, उस इंसान को माफ़ी कौन देगा? यूनिवर्स तो इसको ऐसे सजा देने वाला है। जब डिवाइन सजा देगा ना तो डियर बहुत बुरी तरह से सजा देगा। ऐसा दिख रहा है कि छोटी मोटी सजा नहीं होगी इस इंसान की, उल्टा लटका दिया जाएगा, डंडे ही डंडे पड़ेंगे। तो ऐसी आ, सजा जिसमें बहुत ही दर्दनाक सिचुएशन होगी, जिसे कहते हैं पेनफुल सिचुएशन। और देखिएगा कि यहाँ पर ये देखिए कर्मा तो इसको मिलना ही है, जस्टिस तो यहाँ होना ही है। बहुत पेनफुल, बहुत ही ज़्यादा पेनफुल दर्द इसको मिलने वाला है। तो तकलीफ होगी, दर्द होगा और ये न्याय होगा यूनिवर्स का, डिवाइन का। आपके लिए तो बल्ले बल्ले है डियर कि आपके साथ में तो ईश्वरीय शक्ति जो है वो न्याय कर रही है, आपके साथ में सब कुछ अच्छा होने वाला है, तो न्याय आपको मिलने वाला है। और डियर बहुत ही, अ, मुझे दिख रहा है कि बुरी तरह से देंगे डिवाइन जो है ना, बहुत ही बुरी तरह से। सर मुझे ऐसा दिख रहा है कि छोटी मोटी सजा नहीं होगी, पता है, छोटी मोटी सजा तो बिल्कुल नहीं होगी, इसका सर पकड़ के बैठने वाली है ये, बहुत ही पेनफुल सिचुएशन होगी। थर्ड पार्टी ने यहाँ आपको जो एक तरह से मैं बोलूँ कि जो हरकत करी है ना आपके साथ में, इस थर्ड पार्टी ने क्या किया, इस थर्ड पार्टी ने पागलों वाली हरकत करी है। यकीन मानिए इस थर्ड पार्टी की ये पागलों वाली हरकतें थर्ड पार्टी को लग रहा था कि ये आपके जीवन में बहुत कुछ कर लेगी, है ना, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अब थर्ड पार्टी की जो जिंदगी है उसमें पनिशमेंट मिल रही है। जस्टिस यहाँ पर होगा, न्याय होकर रहेगा, डिवाइन यहाँ पर न्याय कर रहे हैं, तो आपको तो जस्टिस मिलेगा। थर्ड पार्टी की हालत खराब है डियर, थर्ड पार्टी को बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही है, थर्ड पार्टी का अब जीना मुश्किल हो रहा है, दुख में है डियर थर्ड पार्टी। ऐसा दिख रहा है कि परमानेंटली दुखी रहेगी ये थर्ड पार्टी। आपको पार्टनर पर बहुत प्राउड था डियर, पर ये है ना, ये तो थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व थे, ये तो थर्ड पार्टी में इन्वॉल्व थे, आगे अंधेरा ही अंधेरा है जिसकी तहस नहस है डियर, बहुत ही ज़्यादा तहस नहस मैं देख रही हूँ कि ये थर्ड पार्टी की तहस नहस होने वाली है। रातों की नींद उड़ जाना है, दिन में तारे इस थर्ड पार्टी को दिखने हैं, ऐसी सिचुएशन होगी जिसे कहते हैं टावर मोमेंट। तो थर्ड पार्टी की जिंदगी में टावर मोमेंट आ ही रहा है। आपकी इनर ग्रोथ की ज़रूरत है डियर, आपको मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि इनर ग्रोथ की ज़रूरत है। कुछ लोग ट्विन फ्लेम हैं, आपको कहीं ना कहीं रियूनियन मिलेगा डियर। आप में से काफ़ी लोगों का मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप और आपके रिश्ते में ट्विन फ्लेम कनेक्शन मुझे दिखाई दे रहा है और ये थर्ड पार्टी कार्मिक है, कार्मिक रिलेशनशिप यहाँ पर चल रहा था और कुछ लोगों का एक सोलमेट या ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है। आपका रियूनियन होगा डियर, मिले, मिलोगे आप लोग। और अगर आपका रिजेक्शन हुआ था तो मैं यहाँ पर बोलूँ कि बहुत जल्दी आप लोगों का एक रियूनियन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। गलत करने वाले को हंड्रेड परसेंट गलत ही मिलेगा। जो भी आपके साथ में गलत हुआ है, जो भी आपके साथ में गलतियां करी गई है आपके पार्टनर द्वारा, थर्ड पार्टी के द्वारा, double double hundred percent, hundred and hundred percent double करके इनको कर्मा भुगतना पड़ेगा। जो भी दिया है वो इन्हें हंड्रेड परसेंट बढ़ के मिलेगा।
third party ने कभी आपके साथ में अच्छा नहीं किया, आपके बारे में जितना गलत सोच रही थी इसको उतना ही दर्द, उतना ही, अ, परेशानियां उसको मिलेगी। देखिए आपके ऊपर जो इविल आई किया गया है, काम को बर्बाद करने का जो सोच रखा है या फिर प्लानिंग की है, आप पर बुरा चाहा है, तो कुछ लोग हैं जो आप पर प्लानिंग करते हैं, कुछ लोग हैं जो आपका बुरा चाहते हैं, है ना, सब कुछ खत्म करना चाहते हैं कुछ लोग। ऐसी एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है कि ये third party के इरादे तो अच्छे नहीं थे, लेकिन आप परेशान मत होइए, आपको अपने स्पिरिचुअल पाथ पर चलते रहना है और देखिएगा आपको अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। जब आप अपनी स्पिरिचुअल अवेकनिंग की तरफ बढ़ोगे, है ना, तो काफ़ी चीज़ें सही हो जाएगी। आपको अपनी इनर ग्रोथ पर काम करने की ज़रूरत है, बैलेंस कीजिए, इनर ग्रोथ पर काम कीजिए, ओके। तो डियर वीडियो अगर अच्छा लगा है, third party से रिलेटेड वीडियोस था कि third party का लेकर आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं, तो यहाँ पर तो न्याय होने वाला है, जस्टिस आपको मिलेगा, हंड्रेड परसेंट आपका जीवन जो है जस्टिस यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके डियर, तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।